नमस्कार दोस्तों, v d savarkar, vinayak damodar savarkar आज की पॉलिटिक्स के सबसे बड़े कंट्रोवर्शियल फिगर, जिनकी जयंती पर हाल ही में न्यू पार्लियामेंट बिल्डिंग का इनॉग्रेशन किया गया था। और आज के समय savarkar भी दो पॉलिटिकल पार्टीज में डिवाइड हो चुके हैं।
गांधी हमारे हैं, savarkar आपके। क्या इसमें कोई गलत बात कही मैंने? क्या savarkar आपके नहीं है क्या? क्या आपने उनको उठा के फेंक दिया?
एक तरफ बीजेपी जो कि savarkar को देश प्रेमी मानती है और महान पर्सनैलिटी मानती है, दूसरी तरफ कांग्रेस जो कि savarkar को कायर कहती है और देशद्रोही मानती है। और savarkar पर एलिगेशंस लगते हैं कि उन्होंने cellular jail में रहते हुए कई बार अंग्रेजों के सामने मर्सी पिटिशंस दायर की थी और वो जब जेल से बाहर आए तो उन्होंने हिंदू मुस्लिम एकता को भड़काने के आरोप लगते हैं। तो आखिर क्या है इन आरोपों की सच्चाई? savarkar कौन है? देशद्रोही, देश प्रेमी या फिर वीर या फिर कायर? आइए जानते हैं आज के इस वीडियो में। दोस्तों, savarkar स्वतंत्रता सेनानी, पॉलिटिशियन के साथ-साथ एक लेखक भी थे, जिनका जन्म 28 मई 1883 को महाराष्ट्र के नासिक जिले के एक मध्यम वर्गीय परिवार में हुआ। 16 वर्ष की उम्र में इन्होंने मित्र मेला नामक एक संगठन की स्थापना की, जिसे बाद में जाकर के अभिनव भारत संस्था का नाम दिया गया। और यह संस्था एक सीक्रेट ऑर्गेनाइजेशन थी। इस संस्था के बारे में बहुत ही कम लोगों को पता था। साल 1906 में veer savarkar लॉ की पढ़ाई करने के लिए लंदन चले जाते हैं, लेकिन वहां पर भी ये भारतीय स्वतंत्रता से संबंधित गतिविधियों में इन्वॉल्व रहते हैं और लंदन और अन्य देशों में रहने वाले भारतीय युवाओं को ब्रिटिश हुकूमत के खिलाफ ये तैयार करते हैं। और 1906 में इनके द्वारा लंदन में एक फ्री इंडिया सोसाइटी की स्थापना की जाती है। दोस्तों, savarkar स्वतंत्रता सेनानी तो थे ही सही, साथ में लेखक भी थे। इन्होंने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति पर 1908 में एक रिसर्च पेपर लिखा, the Indian war of independence. लेकिन दोस्तों, मजे की बात यह है कि इस रिसर्च पेपर को भारत या फिर ब्रिटिश कहीं पर भी प्रकाशित तक नहीं होने दिया और फाइनली ये हॉलैंड में जाकर के प्रकाशित हुआ और इसको इलीगल तरीके से ही भारत में भेजा गया। दोस्तों, इसी सिलसिले में सन 1909 में नासिक के कलेक्टर की गोली मार करके हत्या कर दी जाती है और इस हत्या का आरोपी बताया जाता है अनंत लक्ष्मण कान्हारे को, जिनका संबंध अभिनव भारत संस्था से था, जिसके फाउंडर veer savarkar को माना जाता है। और इस हत्याकांड में veer savarkar के ऊपर अनंत लक्ष्मण कान्हारे को पिस्टल सप्लाई करने के आरोप लगते हैं। और इसी के साथ में 1909 में मार्ले मिंटो सुधार अधिनियम के खिलाफ सशस्त्र विद्रोह को भड़काने में veer savarkar को आरोपी बताया जाता है। और नासिक षड्यंत्र केस और मार्ले मिंटो सुधार एक्ट के खिलाफ सशस्त्र विद्रोह करने के आरोप में 1910 में veer savarkar को लंदन से अरेस्ट किया जाता है। इन दोनों मुकदमों में veer savarkar को 50 वर्ष की सजा दी जाती है और इनको सन 1911 में अंडमान निकोबार की cellular jail में भेज दिया जाता है, जहां पर 1911 से लेकर के 1923 तक veer savarkar रहते हैं, जहां पर इनको कई अमानवीय यातनाएं दी जाती हैं।
cellular jail की अमानवीय यातनाओं को वीर सावरकर सहन नहीं कर पाते और cellular jail में रहते हुए ये कई बार ब्रिटिश सरकार को मर्सी पिटिशंस लिखते हैं। सन 1911 में वीर सावरकर के द्वारा पहली बार मर्सी पिटिशंस लिखी जाती हैं, जिसे अंग्रेजी हुकूमत के द्वारा रिजेक्ट कर दिया जाता है। हालांकि हमें 1911 में वीर सावरकर के द्वारा लिखी गई मर्सी पिटिशंस को रिलेटेड कोई भी ऑफिशियल डॉक्यूमेंट्स नहीं लगते, लेकिन जेल के कुछ संवादों के माध्यम से हमें इस बारे में पता चलता है। लेकिन 1913 में वीर सावरकर दूसरी मर्सी पिटिशंस लिखते हैं, जिसमें इनकी लैंग्वेज विनय और खेदपूर्ण होती है, जिसमें कुछ शब्द ऐसे हैं कि मुझसे गलती हो गई और मैं आगे सही रास्ते पर चलने के लिए तैयार हूं। और इसी तरह की 6 या 7 के लगभग ये मर्सी पिटिशंस लिखते हैं अंग्रेजी हुकूमत को cellular jail में रहते हुए। दोस्तों, सावरकर ने ये पत्र लिखे थे, इसके संबंध में हमारे पास में डॉक्यूमेंट्स भी अवेलेबल हैं, लेकिन इन पत्रों का अलग-अलग दृष्टिकोण से अलग-अलग व्याख्या की जाती है। एक पक्ष ऐसा है जो कि सावरकर को देशद्रोही और कायर बताता है, जबकि दूसरा पक्ष इन पत्रों को लेकर के व्याख्या करता है कि यह पत्र एक सामान्य गतिविधि और सोची समझी रणनीति का हिस्सा है। दोस्तों, जो लोग सावरकर का विरोध करते हैं वो मर्सी पिटिशंस की व्याख्या अलग तरीके से करते हैं। उनका पहला तर्क है कि सावरकर ने ब्रिटिश हुकूमत के सामने क्षमा याचना करके स्वतंत्रता संग्राम का अपमान किया और इस समय सावरकर सिर्फ अपनी स्वतंत्रता के बारे में सोच रहे थे। दूसरा तर्क यह है कि इनकी क्षमा याचना करने की वजह से इनको cellular jail में काफ़ी बेनिफिट्स हुए, इनको क्लर्क और तेल डिपो में नियुक्त किया गया और कहा जाता है कि अपनी सजा के अंतिम दिनों में इन्हें cellular jail का सुपरवाइजर तक नियुक्त किया गया था। और तीसरा, सावरकर ने अपनी मर्सी पिटिशन में कहा था कि जेल से बाहर जाने के बाद वो किसी भी तरह के अंग्रेजी हुकूमत के विरुद्ध वाली गतिविधियों में हिस्सा नहीं लेंगे। और चौथा कि जब इनको जेल से रिहा किया गया, इन्होंने स्वतंत्रता संग्राम को लेकर कोई विशेष कार्य नहीं किया। और जेल से बाहर आने के बाद इन्होंने देश में सांप्रदायिकता फैलाने का काम किया। 1937 में इन्हें हिंदू महासभा का चेयरमैन बनाया गया और अहमदाबाद के वार्षिक सत्र में इन्होंने कहा कि भारतीय उपमहाद्वीप में हिंदू और मुस्लिम अलग-अलग राज्य होने चाहिए। यानी वीर सावरकर ने पहली बार इस अहमदाबाद के वार्षिक सत्र में ही टू नेशन थ्योरी का जिक्र किया। और दोस्तों, 1920 में जब सावरकर को cellular jail से रत्नागिरी जेल में शिफ्ट किया गया, तब उन्होंने एक बुक लिखी हिंदुत्व नाम से, और इस बुक में इन्होंने इनडायरेक्ट रूप से कहा कि हमारे असली दुश्मन ब्रिटिशर्स नहीं है, हमारे असली दुश्मन मुसलमान हैं। और इनके विरोध में लेकर के पांचवा तर्क दिया जाता है कि जब महात्मा गांधी का असैसिनेशन नाथूराम गोडसे के द्वारा किया गया था, तो उसमें जब 8 आरोपियों की चार्जशीट तैयार की जा रही थी, उसमें एक नाम वीर सावरकर का भी था। दोस्तों, ये तो वो पक्ष हुआ जो वीर सावरकर को देशद्रोही मानते हैं, लेकिन जो वीर सावरकर के सपोर्ट में थे, जो वीर सावरकर को स्वतंत्रता सेनानी और उनकी cellular jail की मर्सी पिटिशंस को एक सामान्य और रणनीति का हिस्सा मानते थे, उनके तर्क क्या है। हाल ही में एक राइटर है विक्रम संपत, जिन्होंने वीर सावरकर की बायोग्राफी लिखी और इस बायोग्राफी में विक्रम संपत वीर सावरकर पर लगे कई एलिगेशंस का जवाब देते हुए नजर आते हैं। दोस्तों, इस बुक में विक्रम संपत का कहना है कि जो दया याचिकाएं वीर सावरकर ने लिखी थी वो सिर्फ एक लीगल इंस्ट्रूमेंट था, वो सिर्फ मर्सी पिटिशंस नहीं थी और ये हर राजनीतिक कैदी को लिखना जरूरी था। हालांकि यहां तक कहा कि इस तरह की याचिकाएं बाल गंगाधर तिलक, सचिंद्र नाथ सान्याल ने भी लिखी थी, सिर्फ वीर सावरकर ने पहली बार इन याचिकाओं को नहीं लिखा था। और यदि इन याचिकाओं को कोई भी राजनीतिक कैदी नहीं लिखता है तो उसे जीवन भर जेल में रहना पड़ता है। इसलिए इसको एक मर्सी पिटिशंस के अलावा एक लीगल इंस्ट्रूमेंट के रूप में देखा जाना चाहिए। और दूसरा दोस्तों, कुछ लोग मानते हैं कि ब्रिटिश सरकार और वीर सावरकर के बीच में एक cellular jail में रहते हुए समझौता हो गया था और इसलिए उनको जेल से बाहर निकाला गया। लेकिन दोस्तों, इस राइटर का कहना है कि ऐसा कोई भी समझौता नहीं हुआ था। अगर इस तरह का कोई भी कार्रवाई हुई होती तो वीर सावरकर को पांच वर्ष के लिए राजनीतिक गतिविधियों में भाग लेने पर प्रतिबंध नहीं लगाया जाता, जिस प्रतिबंध को बढ़ा करके बाद में तेरह वर्ष कर दिया गया। और यही बात लागू होती है महात्मा गांधी के असैसिनेशन पर। हालांकि उस समय वीर सावरकर महात्मा गांधी के कई विचारों से नाराज थे, लेकिन नाथूराम गोडसे ने जब महात्मा गांधी की हत्या की तो इस संबंध में जब चार्जशीट पेश की गई तो इसमें वीर सावरकर का भी नाम शामिल था, लेकिन बाद में इनके खिलाफ कोई भी इनफ एविडेंस नहीं मिले। इसके बाद में कोर्ट ने इनको इस मामले से रिहा कर दिया। दोस्तों, ये दोनों पक्षों के तर्क है, लेकिन फिर सवाल ये उठता है कि फिर सच्चाई क्या है। तो दोस्तों, वीर सावरकर एक स्वतंत्रता सेनानी थे और उन्होंने भारत की स्वतंत्रता में उनकी सक्रिय भूमिका थी, इस बात से हम इनकार नहीं कर सकते। लेकिन cellular jail में रहते हुए वीर सावरकर ने ब्रिटिश हुकूमत को कहीं मर्सी पिटिशंस लिखी हुई थी, इसके संबंध में हमारे पास में फैक्ट्स भी हैं, डॉक्यूमेंट्स भी हैं। इसके संबंध में ये कहा जाता है, चाहे उनका विचार चाहे जो कुछ भी रहा हो, लेकिन जो उन्होंने मर्सी पिटिशंस में लिखी थी कि जेल से रिहा होने के बाद मैं किसी भी तरह के अंग्रेजी हुकूमत के विरुद्ध वाली गतिविधियों में शामिल नहीं होऊंगा, तो उसके बाद में हमें ऐसा ही देखने को मिला। वीर सावरकर ने स्वतंत्रता संग्राम में जेल से आने के बाद कोई विशेष कार्य नहीं किया। लेकिन यह भी सच है कि vinayak damodar savarkar पर भारत में सांप्रदायिकता फैलाने के जो आरोप लगे थे उसके संबंध में हमारे पास में सबूत भी हैं। हमारे पास में वीर सावरकर के कहीं भाषण हैं, कहीं उनके इंटरव्यूज हैं, कहीं उनके लेक्चर्स हैं, जिससे ये पता चलता है कि उनकी आइडियोलॉजी कैसी थी। और ये सांप्रदायिकता का जो आरोप है वो वीर सावरकर का इतिहास में पीछा कभी नहीं छोड़ेगा। तो दोस्तों, वीर सावरकर के बारे में जो कुछ भी आपको पता होना चाहिए वो मैंने आपको बताया। जो लोग इसके विरोध में हैं वो क्या तर्क देते हैं, जो इसके पक्ष में हैं वो लोग क्या तर्क देते हैं, और फाइनली आखिर सच्चाई क्या है, और जो उनके मर्सी पिटिशंस को लेकर के जो व्याख्या की जाती हैं वो व्याख्याएं भी अलग-अलग हैं। तो आप सभी लोगों को ये चर्चा कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। आप सभी लोगों का इस चर्चा में जुड़ने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद। Thank you.